नमस्कार, Manu Delsaria classes में आप स्वागत है आपका। आज हम पढ़ेंगे भारत में जो इस्लामिक संस्कृति है उसका समन्वय किस प्रकार से हुआ, उसमें से जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं उन क्वेश्चनों का हम देखेंगे। जिसमें से पहला क्वेश्चन आता है कि तुर्कों के द्वारा भारत पर विजय के फलस्वरूप उत्पन्न स्थापत्य कला शैली को कहा जाता है। तो जो तुर्कों के द्वारा भारत पर विजय के फलस्वरूप जो स्थापत्य कला जो शैली विकसित हुई उसको कहते हैं हिंदू इस्लामी स्थापत्य कला। नेक्स्ट आता है कि तुर्की स्थापत्य कला का पहला उदाहरण है, तो कौन सा उदाहरण है? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद। कुब्बत उल इस्लाम जो मस्जिद है वो तुर्की स्थापत्य कला का पहला उदाहरण है। नेक्स्ट आता है कि तुगलकाबाद का नगर किसने बसाया था? तो, तो जो तुगलकाबाद है वो नगर बसाया था गयासुद्दीन तुगलक ने। नेक्स्ट आता है कि अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बसाया गया सीरी का नगर कहाँ स्थित है? तो सीरी का नगर है वो स्थित है दिल्ली में। नेक्स्ट है कि अढ़ाई दिन का झोंपड़ा स्थित है, तो अढ़ाई दिन का जो झोपड़ा है वो अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपना कि निम्नलिखित में से कौन इमारत सुल्तान गढ़ी के नाम से प्रसिद्ध है? तो सुल्तान गढ़ी के नाम से नासरुद्दीन मोहम्मद का जो मकबरा है वो सुल्तान गढ़ी के नाम से भी प्रसिद्ध है। लोधी युग युद्ध युग की सर्वाधिक महत्वपूर्ण इमारत है, तो लोग जो लोधी युग था उसकी सर्वाधिक महत्वपूर्ण इमारत है मोठ की मस्जिद। सुप्रसिद्ध अदीना मस्जिद स्थित है, तो अदीना जो मस्जिद है वो स्थित है आपकी बंगाल में। जौनपुर की जामा मस्जिद का निर्माण कराया था, तो जौनपुर की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था हुसैन शाह सरकी ने। नेक्स्ट आता है कि लोधियों की स्थापत्य कला में जो कुछ भी सर्वश्रेष्ठ है उसका संक्षिप्त रूप मोठ की मस्जिद में वर्तमान है। ये उक्त कथन किसका है? तो ये कहा है मोठ के मस्जिद के बारे में जॉन मोर्सल ने। नेक्स्ट आता है अपना क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बंगाल में नहीं है? तो कौन सी जो जगह है वो बंगाल में नहीं है? लोटन मस्जिद, एक लखा मकबरा, साठ गुंबद मस्जिद और जहाज महल। ये जहाज महल है वो बंगाल में नहीं है, बाकी लोटन मस्जिद, एक लखा मकबरा और साठ गुंबद मस्जिद ये सभी कहाँ पे हैं? बंगाल में। मोहम्मद आदिल के मकबरे को जाना जाता है, तो मोहम्मद आदिल का मकबरा है उसे गोल गुंबद के नाम से भी जाना जाता है, तो मोहम्मद आदिल का मकबरा गोल गुंबद। नेक्स्ट आता है कि सल्तनत सल्तनती जो इमारतें हैं उनमें सर्वश्रेष्ठ है, तो निज़ामुद्दीन औलिया का जो मकबरा है वो सल्तनती इमारत में सर्वश्रेष्ठ है। अष्टभुजाकार मकबरे का पहला उदाहरण कौन सा है? तो खाने जहां तेलंगानी का जो मकबरा है वो अष्टभुजाकार मकबरे का पहला उदाहरण है। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित में से किस वंश के साम्राज्य काल में अमीरों सरदारों का बहुत बड़ी संख्या में स्थापत्य के क्षेत्र में निर्माण कराया गया? तो सैयद और लोधी के काल में।
कमाल मौला मस्जिद, लाल मस्जिद तथा दिलावर खां मस्जिद कहाँ पे स्थित है? तो कमाल मौला मस्जिद, लाल मस्जिद और दिलावर खां मस्जिद है, ये स्थित है मांडू में। निम्नलिखित में से कौन नर्तकी के नाम पर बनी मस्जिद है? तो नर्तकी के नाम पे बनी मस्जिद है लोटन मस्जिद। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा मस्जिद है जो राय पिथौरा के किले के स्थान पर बनाई गई है? तो कुव्वत उल इस्लाम। विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ स्थित है तो विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ स्थित है मेवाड़ में। नेक्स्ट आता है कि सल्तनत काल में चित्रकला के प्रचलन का सबसे प्रारंभिक उल्लेख मिलता है। तो सल्तनत काल में चित्रकला के प्रचलन का सबसे प्रारंभिक उल्लेख मिलता है गजनवियों का इतिहास। नेक्स्ट है कि यहाँ का संगीत मनुष्यों को नहीं पशुओं तक को प्रभावित कर लेता है। भारतीय संगीत से हिरण कृत्रिम निद्रा में निमग्न हो शिकारी का शिकार बन जाते हैं। कथन भारतीय संदर्भ में कहा गया है। यह किसका है? अमीर खुसरो, तानसेन, बिरजू महाराज या फिर बिरजू बावरा। तो किनके बारे में है ये? अमीर खुसरो के बारे में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित अमीर खुसरो ने ये कहा है। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध संगीत संगीतज्ञ सारंग देव निम्नलिखित में से कहाँ का दरबारी कवि था? तो सारंग देव थे मालवा के। निम्नलिखित में से इस्लाम में किसका निषेध किया गया है? तो चित्र का, संगीत का, नृत्य का, तो सभी का उपयुक्त सभी का इनमें निषेध किया गया है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन दक्षिण भारतीय सुल्तान ज्योतिष का विद्वान था? तो दक्षिण भारतीय सुल्तान जो ज्योतिष का विद्वान था वो थे ताजुद्दीन फिरोज। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी कृति काम शास्त्र पर लिखी गई है? तो उसका नाम है मुफ्ता उस सुरूर ए आदिली। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन लोधीकालीन कवि है? तो लोधीकालीन कवि कौन सा है? जमालुद्दीन। मर्गावती नामक अवधि काव्य ग्रंथ का रचनाकार है। तो मर्गावती नामक अवधि जो काव्य ग्रंथ है उसके रचनाकार है कुतुबन। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से सूफी विचारधारा पर प्रकाश पड़ता है? तो पद्मावत है, उसमें सूफी विचारधारा पर प्रकाश पड़ता है। होज ए शमसी तथा शमसी ईदगाह का निर्माण किसने करवाया था? तो शमसी ईदगाह का निर्माण करवाया था इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित में से कुस्क ए शिकार क्या है? तो कुस्क ए शिकार है वो मनोरंजन करने वाला व्यक्ति है। नेक्स्ट आता है कि भारतीय इस्लामी संस्कृतियों के संगम से कौन सी नई वाद्य यंत्र की रचना हुई? तो सितार की की रचना हुई। जो वाद्य यंत्र है उसकी रचना हुई थी सितार की। नेक्स्ट है कि फारसी के दो महान कवि थे। यहाँ पे जो वीणा दे रखी है वो वीणा औरंगजेब बजाता था, लेकिन ये क्या बजाता था? छुप छुप के बजाता था। और औरंगजेब ही पहला शासक था जिसने क्या किया था? बिल्कुल ही बंद कर दिया था संगीत को।
फारसी के दो महान कवि थे तो फारसी के दो महान कवि थे अमीर खुसरो और मीर हसन देहलवी। नेक्स्ट आता है अपना क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस महान इतिहासकार को निजामुद्दीन औलिया के अहाते में दफनाया गया है? तो उनका नाम है अमीर खुसरो। सितार का आविष्कार माना जाता है तो अमीर खुसरो के टाइम में सितार का आविष्कार माना जाता है। बंगाल भाषा में भगवत गीता का अनुवाद किसने किया था? तो बंगाल भाषा में भगवत गीता का अनुवाद किया था मालधर वसु ने। और जो नगाड़ा था ना, नगाड़ा बजाता था अकबर। अकबर जहाँ पे जहीं जहाँ कहीं पे भी जाता वहाँ पे क्या होते, नगाड़े उसके स्वयं के द्वारा बजाया जाता था अकबर के द्वारा। तो अकबर आ जाए तो अकबर क्या बजाता था? नगाड़ा। नगाड़ा का आविष्कार ही किसने किया था? अकबर ने किया था भारत में। बंगाल भाषा में भगवत गीता का अनुवाद किसने किया था? तो मालधर वसु ने किया था। पंपा रामायण का लेखक है तो पंपा रामायण के लेखक है नागचंद्र। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित में से किसने रामायण का बंगाल भाषा में अनुवाद किया है? तो बंगाल भाषा में रामायण का अनुवाद किया है कृत्तिवास ने। निम्नलिखित में से किस बंगाली शासक ने महाभारत का बंगाली भाषा में अनुवाद किया है? तो महाभारत का बंगाली भाषा में अनुवाद किया है नुसरत शाह ने। निम्नलिखित में से किसने अदीना मस्जिद का निर्माण करवाया? अदीना मस्जिद इंपॉर्टेंट है, सिकंदर शाह ने अदीना मस्जिद का निर्माण करवाया है। वह कौन सा कश्मीरी शासक था जिसने महाभारत व राजतरंगिणी का संस्कृत भाषा में फारसी भाषा में अनुवाद किया करवाया? तो उनका नाम है जैन उल अब्दीन। पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था, इंपॉर्टेंट है, अनंत वर्मन चोड़ गंग ने। ऐतिहासिक कुंभलगढ़ के किले का निर्माण करवाया था तो कुंभलगढ़ राणा कुंभा ने। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ को बंगाल का बाइबल कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, बंगला रामायण है, उसे बंगाल का बाइबल कहा जाता है। गुजरात के सुल्तान मोहम्मद बेगड़ा की जीवनी है तो मोहम्मद बेगड़ा की जो जीवनी है उसका नाम है राज विनोद। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपना, पर्सी ब्राउन ने किसके बारे में लिखा है? तो पर्सी ब्राउन ने लिखा है स्थापत्य कला। फिरोज तुगलक की निम्न में से किन गतिविधियों से साबित होता है कि उसे विज्ञान में रुचि थी? तो उन्होंने वेधशालाओं का निर्माण करवाया है फिरोज तुगलक ने। निम्नलिखित में से किस संगीत संगीतज्ञ को बिहारी बुलबुल की उपाधि दी गई है? इंपॉर्टेंट है, चिंतामणि को बिहारी बुलबुल कहा गया है। सुप्रसिद्ध सम्राट विग्रह राज बिसल देव के संस्कृत संस्कृत विद्यालय एवं मंदिर पर बनी तुर्की इमारत है तो उसका नाम है ढाई दिन का झोपड़ा।
अमीर खुसरो को किस गायन शैली और अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ पे है? अजमेर में। अमीर खुसरो को किस गायन शैली का जन्मदाता माना जाता है? तो अमीर खुसरो ने कव्वाली को सबसे पहले गाया था, तो कव्वाली के जन्मदाता कौन है? अमीर खुसरो। अलाउद्दीन के निम्नलिखित में से किसका निर्माण नहीं कराया है? तो अलाउद्दीन ने किसका निर्माण नहीं करवाया है? अढ़ाई दिन के झोंपड़े का। जामा खाना मस्जिद, अलाई दरवाजा और हजार सितून महल का निर्माण कराया अलाउद्दीन ने। वह कौन सा सरकी सुल्तान था जिसके बारे में कहा जाता है कि उसने ख्याल गायिका का आविष्कार किया? तो ख्याल गायकी का आविष्कार किसने किया था? हुसैन शाह सरकी ने। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित में से कौन सल्तनतकालीन सिक्का नहीं है? तो कौन सा सिक्का नहीं है? तो रुपया। बाकी टक्का भी चलते थे, जितल चलते थे और ससगनी। दिल्ली सल्तनत में एक चांदी का टक्का कितने बराबर था? तो एक चांदी का टक्का होता था ना, वो अड़तालीस जितल के बराबर था। नेक्स्ट है कि लोधियों ने कहाँ से एक नए प्रकार की सजावट मीना किया कारी किए मीना किया हुआ ईंट प्राप्त किया है? तो ये है चीन। चीन से इन्होंने ये प्राप्त किया था। उर्दू मूलतः किस भाषा का शब्द है? तो उर्दू है ना, वो मूलतः है तुर्की भाषा का शब्द। नेक्स्ट है कि लोर चंदा और चोर पंचासिका से प्रकाश पड़ता है। तो चित्रकला का, चित्रकला के हैं लोर चंदा और चोर पंचासिका। ये आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इन सभी को आपको दोबारा देखना है, दोबारा पढ़ना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से सारे के सारे question. Okay, thank you for watching my video.